कि वल्कम बैक तू सलाम केनड़ा नाजरीन हमारे सलाम केनड़ा के दूसरे गेस्ट उनका तालग भी रेल इस्टेट इन्डस्ट्री से है हमारे स्टूडियोज में तुश्यफ रखते हैं उमर भाहिद साब और अमर जमील साब वेलकुम तो अर्स्टूडियोज थैंक यू नाजरीन अमर साहब और आमर जमीर साहब का तालुक रीमैक्स एक्टिव रेल्टी से है जो कि एक बड़ी वेल नोन रेल स्टेट ब्रोकरिज है और बड़ा एक्टिवली काम कर दी जैसे कि नाम से आपने रीमैक्स एक्टिव तो अमर साब प्रोग्रम का आगाज में पहले आप से करूंगा थोड़ा सा मारे नाजरीन चाहेंगे कुछ आपके बारे में मालूम करना कि क्या आप करते थे क्या आपकी बेक्रोंड थोड़ा सा लिटल इंट्रोड़क्शन फोर आप यूवर्स जी है मैं जब कैनेड़ा में आया है तो सोचा के कोई करोबार को बिजनस किया जाए को थो एक दो बिजनस किये अच्छे सुसेस्टफूल बिजनस भूए पर चुकहconom है रिएल स्टेट मार्किट जो ओना वो काफी बूमिंग थी तो पर सोचा के प्राइवेटली कोัई इन्वेस्ट किया जा window रियल स्टेट में तो हमने क्या इन्वेस्ट में बड़ा सुक्सेट। और हमने ची कि ठैचर पाइदा हो तो वह एक मोटिवेशन थी हमारे पास तो तो उसके बाद हमने सोचा चुके इन्वेस्टमेंट करते थे हम को बैकराउंड थी हमारी तो सोचा कि क्यों नहीं रियल स्टेट में ही कदम रखा जाए क्योंकि बैक ओम भी आपका ख्रियर स्टालब था तो आपका एक्स्पिरीएंस था इस अरड़ी इस फिल्म में अब में दिसलिए तो हमने डिसाइड किया हम दो भाई हैं तो उन्होंने डिसाइड किया हमने बेन रियल स्टेट ब्रोकरेज जो हो खोली जाए तो हमने एक दो ब्रोक्रेजिस खोली, बड़ा सुक्सेस्फुल रन किया हमने, तक्रीब एटीन यर्स लग गए हमें, तो अब माशाला रिमेक्स एक्टिव फ्रेंचाइज हमने खोली साथ साल से वह साथ साल से आप रिमेक्स एक्टिव उससे पहले भी आप डिफेंट ब्रो दूसरा क्वेस्टिन आमर जमीर साब से है, आप रिमेक्स एक्टिव रेल्टी के मैनिजर हैं और काफी सारी रिस्पॉंसिबिलिटीज ने आपके शोलर पे और उन सब रिस्पॉंसिबिलिटी में एक रिस्पॉंसिबिलिटी है, हाईरिंग ऑफ एजेंट्स, तो उनकी तो क्या आप देखते हैं कुछ हमारे ऐसे नाजरीन हमारे दोस्त देख रहे होंगे जो के प्रॉबली सोच रहे हों के वो रेल स्टेट इंडिस्ट्री में आना चाहते हैं तो उनके लिए कुछ आप कोई ऐसी गाइड लाइन्स के क्या कुछ इंफमेशन ऐसे दीजिए जब उनको फायदा हो से देखें रेल स्टेट बिजनस के लिए सबसे पहले तो कुछ गॉर्मन्ट की रिकॉर्मन्ट है लाइसेंस रिजिस्ट्रेशन लेने के लिए जिसमें हमें पहले एज़ुकेशन लेनी पड़ती है जो के यहां पे एक Ontario Real Estate Association College है OERIA College उसका नाम है उसके तुरू हम एज़ुकेशन लेते हैं जब आपकी एज़ुकेशन कंप्लीट हो जाती है उसके बाद आपको इज़ुकेशन जोईन कर सकते हैं तो उसमें different phases हैं, I think, पढ़ाई के different levels हैं, वो सब को करना पड़ते हैं, नादरी जरा गौर्स से सुनिया, आमिर साथ की बाद, different courses करने के बाद, फिर आप you join a brokerage, and then that brokerage आपके license को apply करती है, अच्छा, वो तो हो गया new agents के लिए, guidelines के, वो कोई भी information चाहिए, आप program के बाद, कॉल करके, इनसे आप information ले सकते हैं, अच्छा, दूसरे अरड़ी, जो अरड़ी एक working agents हैं, किसी और brokerage में हैं, उनको अगर आप hire करना चाहते हैं, तो क्या एक, आपका hiring criteria क्या है, आप क्या agents में क्या देखते हैं? तो हमारी पहली चीज़ होती है कि people skill होनी चाहिए उस बंदे में, क्योंकि इस business में ये बहुत जरूरी है, उसके लावा उस बंदे में थोड़ी सी ये है के sales skill थोड़ी बहुत हो, बाकी क्योंकि ट्रेनिंग जो है, वो real state में बहुत बड़ा रोल अदा करती है, to be successful in this business, तो उसके लिए हम फिर agent को वहाँ से लेके train करते हैं, पहले है कि basic चीज़ें उसमें एक तो motivation होनी चाहिए, dedication होनी चाहिए, और सबसे बड़ी अच्छी बात जो है, जो के, मैंने एक जगाँ पढ़ी थी, जो स्टीव जॉब्स, जो के अपना Apple Corporation के जो CEO थे, जिनके अभी recent पी इन्तिकाल हुआ, उनने बड़ी इस एक बात की, एक वीडियो में की देख रहा था, उनने कहते हैं, काम हमेशा वो कीजिए, जिसको आप पसंग करते हैं, जिसमें आपका दिल है, अगर जो काम करने हैं, अगर आपका दिल उसमें नहीं है, you can never be successful, जी जी बड़ी अच्छी एक उनने बात की थी, तो अबिसली इस काम के, इसके हर काम के, हर प्रोफेशन के हमने चैलेंजिस भी होते हैं, तो जाहर है वो आया, एक तो motivated चाहिए, dedicated होने चाहिए, और यसे का कि उसमें people स्किल होने चाहिए, लोगों के साथ interaction करने के भी, उसके आप जाहर है आते हैं, आप क्या चीज़ें, उनको क्या incentives आई हैं, क्या कैसे आपको, इंसेंटिव का जहां तक तल्लग है, सबसे, इंसेंटिव एक कुछ तो होते हैं, कि आपको monetary benefits होते हैं, उसके लावा कुछ होते हैं, जहां पे आपको training और education continuous चाहिए, इस business के लिए, जिसमें हमारी brokerage काफी ज training programs औरेंज करते हैं, जिसमें जो new agent start करता है, उसके लिए different programs होते हैं, जो experience sales personnel के लिए different हैं, क्योंकि हर एक को आप same class में नहीं बठा सकते हैं, तो उस लिहां से हम differentiate करते हैं, जिसमें हम कोई बिलकुल new agent है, तो उसके very basic business planning से हम start करते हैं, कि आपने business plan क्या होना चाहिए, start करते हैं, फिर उसमें जो भी real state में सारे phases होते हैं, जिसमें listing process, buying का process होता है, negotiation skills होती है, right, तो etc, etc, इस तरह और भी चीज़े हैं, तो हम हर चीज को touch करते हुए इस किसम के courses provide करते हैं, तो जारे of courses की training जो आप करवाते हैं, वो भी आपकी responsibility का हिस्सा है, कोई ऐसे ऐसे कोई courses को program जैसे जो के agents जिनसे फाइदा उठाती हैं या उठा सकते हैं, उनके बारे में कुछ बताएए, जी कुछ उसमें कुछ courses के नाम तो एक succeed के नाम से हम course करते हैं, जो बिल्कुल brand new agent के लिए है, उसमें हम again very briefly और बहुत detail oriented वो course होता है, जिसमें agents जो हम उसको पूरा तिया कर देते हैं eight weeks में कि वो independently business में फील्ड में जाके business कर सके, उसके अलावा कुछ courses हैं जो बड़ी बड़ी कोच है, real estate industry के, उसका हमारा office certified mentor है, जिसमें buffini and company है, hundred days to greatness, उस course का नाम है, वो हम करते हैं, आज कल आपने देखा होगा, social media काफी ज्यादा इन्वाल हो रहा है, marketing में औ तो हम social media के courses run करते हैं, तो इस तरह की और काफी detail oriented courses हैं, जो के एजेंट्स की successful के लिए बहुत जरूरी है, टेक्नालोजी को use करते हुए हम इन चीज़ों को साथ लेकर चाहते हैं, from time to time, कोईने को courses आप करते रहते हैं, उनकी monitoring, उनकी सारा आप उटको करते हैं, तो अबर सा अब मुझे ये बताएं कि आप सिर्फ कोई एक certain area में काम करते हैं, यहां कि mostly agents जो मैंने, मुझे experience हुआ है, मैंने जो देखा है, they only work in a certain area, a specific area है, जिसको farm area कहते हैं, एक subdivision है, उसी में वो काम करते हैं, उनसे किसी और area के बारे में पूछें, तो उनके कोई idea नहीं है, ठीक हैं, successful, उन्होंने definitely farming का area जो है, वो उन्होंने designate किया हुए और उसी जगह पे वो जाते हैं, सोबा, शाम, सब जो एना farming करते हैं, तो दूसरा basically जो sale person है, अगर वो मेरी company का उधर जाए, तो वो हम उसे यही कहते हैं, कि नहीं, वहां पे एक लगा हुए, एक बंदा काम कर र जाए, exactly, तो आप residential real estate के लावा commercial में भी involved हैं, जी हैं, हम commercial में भी involved हैं, और काफी listings हैं हमारे पास commercial की sales persons की, तो बड़ा successful है वो भी department हमारा, आच्छा, क्यूंकि normally जो license है आपका यह Ontario का है, अगर मैं कहूं जी मुझे मुझे कौन वाल में हैं यह property चाहिए Ontario में दूर दराज तो आप वो services परवाइड करते हैं, बिल्कुल definitely जी है, वो भी services परवाइड है, license हमारा है Ontario का है, लेकिन हम Canada में जहां मज़ी बेच सकते हैं property, आच्छा, अच्छा, very nice, अच्छा, बरी नाइस, अच्छा, दूसरे बताईए कि क्या marketing strategy क्या है, किसना अपनी company को आप market करते है और किसना किसे position करते हैं market में, आपके क्या study, क्या advertising marketing या, advertisement बिसिकली जो salesperson है वो अपनी खुद ही करते हैं, जाहरा कि उनका criteria के भी, वो company का नाम जरूर होना चाहिए और telephone numbers के साथ, but as a company को support करते हैं, इस चीज में को help करते हैं या उनको guidelines हैं उनके लिए कि कैसे है, आमर सब यहाँ पर मैं एक चीज आड़ करना चाहूँगा, कि marketing का जहां तक तालक है, हम agent के साथ one-on-one basis पे भी work करते हैं, तो हम properly area define करते हैं, कि कहां पर हमें advertise करना चाहिए, दो किसम की advertisement होती है, एक तो brokerage level पे होती है, एक salesperson ये brokers के level पे होती है, तो जहां तक हमारी advertise क्योंकि हमार technology को हम लेके, मीडी different medias के तरूजिस में internet media, social media, print media हो गया, इन सारी चीज़ों से advertise करते हैं, तो उस वज़ा से company माशाला काफी successfully grow कर रही है, यह नहीं वो तो, you know, काफी माशाला काफी अच्छा हैसमें कर रहे हैं, अच्छा कुछ बताएए कि आप कुछ ऐसे projects जिन पे आप नहीं करते किसी चीज़ को, जो भी चीज़ है, ग्रूप की base पे हम करते हैं, क्योंकि उसमें growth ज्यादा होती है, first of all, तो उस लिहास से हम downtown में काफी ज्यदा projects में involved हैं, being a broker, हमारे पास बहुत सारे projects की as a brokerage access है, बड़े बड़े projects की, उसके अलावा commercial में हम कुछ project करते हैं, जिसमें medical building होगी, investment building होगी, कुछ warehouse होगा है, जिसमें हम काफी ज्यदा involved हैं इस department में. अच्छे, जैसे कि मैंने आपसे पहले बात की थी कि hiring, आपकी responsibility बारे में कुछ बताये भी, कि आप training बड़े करते हैं, लेकि उसके लावा क्या, why remix active? Remix active जैसे कि मैंने पहले बताया कि real state के लिए training बहुत ज़दा important होती है, Remix हर agent को individually लेके चलती है, हम यह इस चीज़ पर believe करते हैं, कि हर जो हमारी team का part है, वो हमारे लिए successful होना चाहिए, कोई भी जो agent है, तो उसके लिए हम one-on-one training पे भी तवज़ देते हैं, group training भी करते हैं, और उसके लबाब back support एक बहुत ज़दा रोल अदा करती है agents के लिए, क्यूंकि आपको services जब तक proper नहीं मिलेंगी office से, तो उसके तक कोई भी agent successful नहीं हो सकता, उसकी example ऐसे है, जैसे के 24 hour हम live answering service प्रवाइड करते हैं, कि जिसमें कभी भी आपकी call जो है, voice mail पे नहीं जाती, हर वकत कोई ना कोई बंदा आपकी call live attendant होगा, available होगा 24-7, day and night, doesn't matter which time of the year is, तो इस जिए बैक स्पोर्ट में हमारा जो administration वाला स्टाफ है, वो बहुत ज़धा स्पोर्ट करता है, agents को, क्योंकि agents जो होता है, वो outside work कर रहे होते हैं, field में, तो उन पे बहुत ज़धा pressure होता है, तो उसके लिए हम यह करते हैं, कि हमारा जो back स्पोर्ट स्टाफ है, उनको ऐसे train किया गया है, कि वो उनको comfort से जिस चीज़ की भी कभी उने जरूरत हो, तो वो उने मिले, apart from that, एक और चीज़ मैं यहां mention करना चाहूंगा, जैसे अभी उमर साब ने कहा कि हम इसको manage कर रहे हैं काफी successfully, उसमें जहां तक हमारा role है, हम यह हम agent के लिए हर वकत available होते हैं कि आप एक दफा हायर कर लिया, तो आपको broker से मिलने के लिए, उसके मालू में ने थी, broker साब कहा हैं, कहा हैं, जी जी, विल्कुल, exactly, तो हम एक phone call away होते हैं, mostly हम phone answer करते हैं, और आपको यह different level की service provide करते हैं, जिसमें आपके पास 2-3 different options होती हैं, जिसको जाहें आप call करें, like phone phone call, जो literally कहा जाता है, कि इस just one call away, आपको अब dial number करें, आपको immediate service में ले, तो हमर साब मेरा आप से यह question है, आप broker of record हैं, रीमेक्स active reality के, जाहर है आपके भी काफिश मौसबिल्टीज हैं आपके, और काफी, mashallah, wide experience है आपका, तो हमारे नाजरीन के लिए कुछ ऐसी कुछ जाना चाहें उने जो इस profession में आना चाहते हैं, और क्या आप उनके लिए को guidance? देखें ताहर साब, यह है कि वो आए हमारे पास, हम definitely उनके साथ बैठेंगे, उनको tips देंगे, successful करेंगे उने, बलके उनकी जो नए agents हैं, नए बनना चाह रहे हैं, study करना चाह रहे हैं, उसमें definitely हम help करते हैं, कैसे करना है उनोंने, तो, उनको जाना के complete guidance करते हैं, कैसे करना है, उनको help करते हैं, आप उनको, उनको, उनको सारा कुछ करते हैं, हमारे राप्त करने के लिए हमारी website है, www.remaxactive.ca, और telephone number है, 905-290-6777, इस पे anytime राप्त कर सकते हैं, Very good, so, नाजरीन, जैसे कि आपने सुना के, उमर भाहिज साब और आमर जमीर साब, आपर जामीर साब, किसी किसम की आपकी, कोई रेल स्टेट के बारे में कोई आपकी needs हैं, को requirements हैं, और कुछ ऐसे दोस्त जो के सोच रहे हैं, इस profession को join करने के लिए, तो उसके कुछ स्टेज तो किसी किसंग की आपकी इज़िए प्रोपोटी के डारे में, लिएस्ट प्रफेशन के बारे में, तो आप पलीज अमार भाहिज साब एं से कौंटेक की जिए, आप रीमम्हेक्स एक्टिव रेल्टी में, तो ताए exist, तो त transmission की अमीड हैं, तो तू तो ताइक जहींने मै चाहते हैं तो सलाम केनडा एक बड़ा अच्छा एक प्लैटफॉम है हमारे दोस्तों के लिए तो हमारी एमेल है इन्फो एट टिवीवान केनडा डाट कॉम हमारा फोर नंबर स्कूरिन पर डिस्वले कर रहा है आप हमें email भेज़िये, अपना profile भेजिये तो हमाँ बैट के आप से बात करेंगे और आपकी ही बाते हमारे दूसरे दोस भी सुनेंगे और इसके लावा, प्लीस हमें अपनी suggestions भेजते रहा करें हमें कुछ आपकी email वाराइंती, काफी email आ रही है और हमारे दोस्त बहुत पसंद कर रहें इस प्रोग्राम को तो आप पसंद करते रहेंगे और हम पेश करते रहेंगे तो असपरतार को इजाज़ दीजिए आएंदर सलाम कैनाडा में आपसे मुलागात होगी खुदा हापिस करते रहेंगे